दोस्ता आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपने अपने बोटर आईडी कार्ड के साथ अधार कार्ड लिंक करने के लिए अप लाइक किया हुआ था और आपको उसका स्टेटस चेक करना है कि लिंक हुआ या नहीं लिंक हुआ कैसे आप चेक कर स करते हैं आज कि इस वीडियो में मैं आपको step by step बताने वाला हूं सब्सक्राइब करता हूं दोस्तों पर पहली वार आई यह पहली वार विजिट करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और साथ में नोटिफिकेशन का बेल दवाना ना पुले ताकि आसी हमारी करते हैं कि अगर आप भी चाहते अपने बोटरा एडी काड के साथ अधार कार्ड लिंग जो आपने किया था उसका स्टेटस देखना चाहते हैं हुआ या नहीं हुआ तो सबसे पहले आपको यहां से बोटरा हेल्प लाइन अप्लिकेशन को ओपन कर लेना है जैसे ही आप यहां पर अपनी बोटर हेल्प लाइन के अप्लिकेशन को ओन करते हैं यहां पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नजराता है आपको क्या करना है यहां पर एक्सप्लोर का अप्शन दिया गया है इसके उपर क्लिक करना है जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं यहां पर आप देख सकते हैं status of application इसके उपर आपको क्लिक कर लेना है जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों यहां पर आपको अपनी reference ID number डाल देनी है जो आपकी reference ID है चलिए हम यहां पर reference ID डाल लेते हैं तो दोस्तों यहां पर आप सकते हैं accept का option आ चुका है अगर आपका नहीं हुआ होगा यहां पर चारों टिक final हो गए हैं तो समझे आपका बोटरा कार्ड जो है अधार कार्ड के साथ लिंक हो चुका है अगर आपका यहां पर आकर रुका हुआ है तो समझे भी pending में हैं इंतजार करना पड़ेगा और उसक तरह से आप भी बहुत ही असान तरिके से अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं आपका बोटर आइडी कार्ड के साथ अधार कार्ड लिंक हुआ या नहीं हुआ आपको कैसी लगी जरूर हमें कमेंट करके बता हैं ज्यादा से यादा लाइक करें शेयर करें और चैनल पर पहली अप्रिकेशन का बैल लवाना ना बुलें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो के नौड़ की जर्शन मिलें आपको सब से पहले आज के लिए फिर में ते नए वीडियो न्यू आपडेट के साथ तक लिए जाहिंद बने मात रहां